तो दोस्तों, रोज़ की तरह Anand Lekhni Vlogs में सबका हार्दिक स्वागत है। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ दोस्तों, बड़ों को मेरा नमस्कार, छोटों को मेरा आशीर्वाद। मैं ठीक हूँ, आशा करता हूँ कि सब लोग ठीक होंगे। रोज़ की तरह दोस्तों, आज बीस मार्च दो हज़ार चौबीस दिन बुधवार, फाल्गुन मास के शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि यानी आमलकी एकादशी। इस तिथि पर पुष्य नक्षत्र और अतिगंड योग का संयोग रहेगा। आज बुधवार को दोस्तों किसी प्रकार का शुभ मुहूर्त नहीं है, अभिजीत मुहूर्त नहीं है, इसीलिए आज किसी प्रकार के शुभ कार्यों को करना हमारे शास्त्रों के विधान के अनुसार मनाही है। राहु काल दोस्तों बारह बज के बीस मिनट अट्ठाईस मिनट से एक बज के उनसठ मिनट तक। सूर्योदय छः बज के पच्चीस मिनट पर सूर्योदय आज होगा और सूर्यास्त दोस्तों छः बज के बत्तीस मिनट में सायं। बुधवार की प्रकृति दोस्तों हमारे जीवन में सौम्य मानी जाती है और यह प्रथम पूजी गणेश जी, भगवान गणेश का पवित्र दिन माना जाता है। अनेक प्रकार के जो कमज़ोर मस्तिष्क के लोग होते हैं उनको बुधवार को दोस्तों भगवान गणेश जी का उपवास अवश्य करना चाहिए, क्योंकि बुधवार जो होता है बुद्धि प्राप्ति का बहुत ही शुभ दिन माना जाता है और कार्यों में गणेश जी का आशीर्वाद बना रहता है। और बुध ग्रह और गणेश जी के गणेश जी अनेक प्रकार के कष्टों को हरने वाले हैं और हमारे जीवन में हमारी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाले हैं। इसलिए गणेश इसलिए दोस्तों हिंदू धर्म में बुधवार के दिन का विशेष महत्व माना जाता है। यह दिन प्रथम पूज्य, जैसे कि मैंने बताया, भगवान गणेश जी को समर्पित है और शुभ मांगलिक कार्य, बिगड़े हुए कार्य को बनाने के लिए बुधवार बहुत ही खास माना जाता है। लेकिन आज अभिजीत मुहूर्त नहीं है दोस्तों, क्योंकि इस दिन कार्यों में भगवान गणेश जी का आशीर्वाद रहता है। तो शास्त्रों में बुधवार गणेश जी का दिन हमारे ज्योतिष शास्त्र के अनुसार बुधवार जो है व्यापार के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। जो लोग व्यापार से जुड़े हुए हैं, किसी प्रकार का आदान प्रदान करते हैं, उन लोगों के जीवन के लिए बुधवार बहुत ही सार्थक होता है। बुधवार में और उपवास और गणेश जी का स्मरण करने से व्यापार में निरंतर हमको सफलता प्राप्त होती है। और बुधवार को दोस्तों ख़ास तौर से काले कपड़े नहीं पहने जाते और रुपयों का लेन देन इस दिन नहीं करना चाहिए। और पश्चिम दिशा फूल होता है दोस्तों बुधवार को। और सभी यानी गणेश जी का भोग उपवास करने के तदंतर गणेश जी प्रथम पूज्य हैं। गणानांता गणपतिना विधिनांता विद्याना ओम गणाधिपति नाम आज इस प्रकार जो है गणा गणपति देव का पूजन करने से हमारे जीवन में मंगल कामनाओं की पूर्ति होती है। ज्योतिष के अनुसार दोस्तों भगवान गणेश ग्रहों के राजकुमार कहलाते हैं और बुध ग्रह दोस्तों हमारे जीवन में अनेक प्रकार के भाग्य का कारक होता है। पढ़ना, पढ़ाई है, लिखाई है, कला है, व्यापार है, अनेक प्रकार के बुद्धि, ज्ञान और विवेक का संचार और अपने ज्ञान को अर्जित करने के लिए अगर हम बुधवार का व्रत करते हैं तो हमारे विवेक, हमारे अंतःकरण में विवेक जागता है और हमारे बुद्धि कुशाग्र बुद्धि होती है। गणेश जी को खुश करने के लिए गणेश जी का मंत्र है ओम बुं बुधाय नमः, ओम ऐं श्रीं श्रीं बुधाय नमः का जाप करना चाहिए। तो गणेश जी सभी देवताओं के पूज्य देवता कहे जाते हैं <clears throat> और पूज्य हैं। और गणेश जी हमारे से पहले मंगल गणेश जी से ही शुरुआत की जाती है। विघ्न नाश के लिए गणपति का स्रोत जो है हमको नित्य पढ़ना चाहिए। परम धामं परम ब्रह्मं परेशं परमेश्वरम विघ्न निघ्नकरं शांतं पुष्टं कांतम अंतकम सुरा सुरेंद्रो सुरेंद्रे सिद्ध्यते सिद्ध्यन्ते स्तुति स्तामि परात्मनम सुर पद्मदिनेशं च गणेश मंगल आयनम। इदं श्रोतं महापुण्यं विघ्नशोकहरं परम यः पठेत प्रातरुत्थाय सर्वविघ्नाय प्रभुच्यते। तो गणेश जी दोस्तों संपूर्ण जीवन के कष्टों को हरने वाले हैं, जो परम धाम, परम ब्रह्म, परेश, परम ईश और विघ्नों के विनाशक, शांत, पुष्ट और मनोहर और अनन्य है। दोस्तों प्रधान प्रधान सुर, असुर और सिद्ध जिनका जिनका स्तवन करते हैं, जिनका स्मरण करते हैं, जो देवरूपी कमल के लिए, सूर्य और मंगलों के लिए आश्रय का स्थान है, उन परात्पर गणेश जी की मैं हमको रोज़ स्तुति करनी चाहिए। यह उत्तम स्रोत दोस्तों महान पुण्यवान विघ्न और शोक हरने वाले होते हैं। इस प्रकार के हम स्रोत का पाठन पाठन करते हैं और प्रातःकाल की बेला में इस स्रोत का पाठ करना संपूर्ण विघ्नों की विमुक्ति हमारे जीवन से अनेक प्रकार के कष्टों कष्ट दूर हो जाते हैं। तो दोस्तों गण गणेश देवता जो है विघ्न विनाशक है, सुखकर्ता दुख को हरने वाले हैं, सुखों के कारक हैं और हमारे जीवन में अनेक प्रकार के सुखकारी भाव गणेश जी के आशीर्वाद से हमें प्राप्त होता है। तब सीता तब निशिचरहीन करऊँ मही भुज उठाए पनकीन, सकल मुनिन के आश्वनी जाय जाय सुखदीन। तब श्री राम जी की ने भुजा उठाकर प्रण करके और पृथ्वी को राक्षसों से रहित करने के भाव व्यक्त किए और फिर समस्त मुनियों के आश्रम में जा जाकर उनको दर्शन एवं संभाषण का सुख दिया। और मुनि अगस्त ने मुनि अगस्त कर शिष्य सुजाना, मुनि अगस्त जी ने एक सुतीक्ष्ण नामक जो सुजान ज्ञानी शिष्य थे, नाम सुतीक्ष्ण, परमात्मा के ध्यान में निपुण थे और उनकी भगवान में अपार प्रीति थी, लगन थी।
मन क्रम वचन राम पद सेवक, वे मन से वचन से और कर्म से श्री राम जी के चरणों के सेवक थे। सपने हुआन भरोस देवक, और उन्हें सपने में भी किसी दूसरे देवता के ऊपर कोई लगन नहीं थी, कोई भरोसा नहीं था। केवल मात्र वह मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी जो इस इस शिरोमणि रघुवंश की शिरोमणि हैं, उन पर ही भरोसा था। प्रभु आगमन सुनो सुन पावा, तो भगवान के आगमन को सुन करके तब उन्होंने ज्यों ही प्रभु का आगमन कानों से सुना, त्यों ही उनके अनेक प्रकार के मनोरथ से वह आतुर हो गए, दौड़ चले और उन्होंने कहा, हे विधाता, क्या दीन बंधु श्री रघुनाथ जी मुझ जैसे दुष्ट पर कभी दया करेंगे? तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी दोस्तों, कर्मों के व्यक्ति के जो कर्म होते हैं, उन्होंने अनेक प्रकार से जब ऋषि मुनियों को राक्षसों द्वारा प्रताड़ित किया जाता था जा रहा था और श्रृंग मुनि के आश्रम से जो वह आगे बढ़ते हैं और उसके बाद जो है अत्रि मुनि के आश्रम से आगे जाते हैं और तब उनको श्रृंग मुनि मिलते हैं। तो श्रृंग मुनि ने अनेक प्रकार की बातें अपने को धन्य रामचंद्र जी का वह इंतज़ार कर रहे थे। उसी इंतज़ारी में तब उन्होंने कहा, सीता अनुज समेत प्रभु नील जल तनु श्याम, मम ही बसौ निरंतर सगुन रूप श्री राम। यानी नीले मेघ के समान जो परमात्मा हैं और शरीर वाले साकार रूप में जो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी हैं और उनके छोटे भाई और माता सीता निरंतर मेरे हृदय में निवास करें। और अनेक प्रकार के जो ऋषि मुनि थे उनको जिस प्रकार की यातनाएं राक्षसों ने अपनी यात विभिन्न प्रकार की यातनाओं को उनको परेशान किया था, तब परमात्मा ने ग्रहण किया, उनको उनके लिए असहनीय हो गया। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी जी जब उनके सेवकों को, किसी भी दुखियों को, दीनहीनों को कोई भी परेशानी होती थी तो वह लोक कल्याण के लिए हमेशा संकल्पित हो जाते थे, संकल्प के साथ। तब उन्होंने एक संकल्प लिया, मुनियों की दशा को देख करके, मुनियों की हड्डी की ढांचे को देख करके, उनकी उनकी उनके देही को नोच नोच करके राक्षस जिस प्रकार से परेशान कर रहे थे उनके यज्ञ में और जो बाधा डाल रहे थे, तब परमात्मा को बहुत दुख आया। उनके नेत्रों में जल भराया। जानत हूँ पुछूं कर स्वामी, सब समदर्शी तुम अंतर्जामी। तब उन्होंने तब तब ऋषियों के वृंद जो समूह था उन्होंने कहा कि निशिचर निकर सकल मुनि खाई। सारे जो निशिचर जो राक्षस हैं उन्होंने काफ़ी मुनियों को खा डाला है, परेशान कर डाला है और मुनियों की संख्या समाप्त हो रही है। सुनि रघुवीर नयन जल जाई। इस प्रकार के वृत्तांत को सुनकर के मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के आंखों में जल भराया। तब उनको एकदम से क्रोध आया। तो मुनियों के इस प्रकार की बात को सुन करके तब उन्हें कहा, निशिचरहीन करऊँ मही, भुज उठाए पन कीन, सकल मुनिन की आसम नहीं, जाय जाय सुनी। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी भुजा उठाकर प्रण किया, संकल्प किया, मन वचन और कर्म से प्रतिज्ञा की कि मैं पृथ्वी को राक्षसों से हमेशा के लिए रहित कर दूंगा। और फिर सारे जो मुनि लोग थे जो अपने यज्ञ में बैठे थे उनको सांत्वना दी और आश्रम में आश्रमों में सबके आश्रम में जा जा करके जहाँ जहाँ वह जा सकते थे उनके दर्शन किए और उनको अपार सुख की सुख के भाव सुख प्रदान किया। दोस्तों, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी कर्म के कर्म भावों के पक्के थे। इस सृष्टि में दोस्तों कोई भी व्यक्ति बिना कर्म किए नहीं रह सकता। इसीलिए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने कर्म भावों को जब जब द्वापर युग में कृष्ण भगवान ने अर्जुन को दिया था, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, किसी प्रकार का किसी प्रकार का अपना पराया न सोच करके अन्याय, अत्याचार, अधर्म में न्याय, धर्म और सत्य की विजय प्राप्त करने के लिए संकल्पित होकर के कार्य करना चाहिए। यही बात जो है अर्जुन को भगवान, इसी प्रकार भगवान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी कर्म भावों को आगे बढ़ाने के लिए मानव चेतना को जगाने का प्रयास किया। तो सृष्टि में दोस्तों कोई भी व्यक्ति बिना कर्म के नहीं रह सकता है। हम सभी या तो विचारों के माध्यम से सक्रिय हैं अथवा क्रियाओं के माध्यम से, या फिर कारण बनकर कर्म में योगदान कर रहे हैं। कोई भी प्राणी अकर्मणी इस संसार में नहीं रहता है, सृष्टि में नहीं रहता है। ये हमारी सृष्टि की रचना के अनुसार है। विद्वानों ने कर्म की व्याख्या मुख्य रूप से तीन श्रेणियों में की है दोस्तों। जो विचारक हैं इनमें से एक होता है दोस्तों क्रियमाण कर्म। क्रियमाण कर्म का अर्थ होता है दोस्तों जिसका फल इसी जीवन में हमको तुरंत मिलता है, साकार रूप में हम इस जीवन में उसको प्राप्त करते हैं। दूसरा होता है संचित कर्म दोस्तों। संचित कर्म जिसका फल बाद में हमको मिलता है, यह लोक के बाद परलोक में मिलता है। और तीसरा होता है दोस्तों प्रारब्ध। प्रारब्ध को ही प्रायः भाग्य कहते हैं। यानी यदि विपरीत परिस्थितियों में भी लोग सुखी जीवन व्यतीत करने की चाहत रखते हों तो उनका श्रेय उनके संचित कर्मों को जाता है। यही मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी संचित कर्मों को प्रधानता दी। जब उनको चौदह साल का वनवास हुआ, पिताजी की का प्रण था और माता के वरदान थे, उन्होंने किसी प्रकार के किंतु परंतु कहते हुए न कहते हुए किसी प्रकार का उल्लंघन किए बिना, कोई बिना किसी चीज़ को की अवहेलना कर किए बिना वन को प्रस्थान किया और किसी प्रकार का भी अपवाद उन्होंने नहीं रखा। तो प्रारब्ध को ही प्रायः भाग्य कहते हैं। यदि विपरीत परिस्थितियों में लोग सुखी जीवन व्यतीत कर रहे हैं तो इसका श्रेय उनके संचित कर्मों को जाता है। यही श्रेय मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र ने मानव जीवन को हमेशा के लिए सजो कर रखने की प्रेरणा रामचरितमानस से हमें मिलती है। स्वामी विवेकानंद जी ने भी एक जगह कहा है दोस्तों, वह कहते थे कि अपने विचारों में नियंत्रण रखना मानव जीवन का परम कर्तव्य है, अन्यथा हमारे जो कर्म हैं बन जाए और अन्यथा वे हमारे कर्म बन जाएंगे। और अपने कर्मों का नियंत्रण रखना हमारा जन्मसिद्ध अधिकार होना चाहिए, वह हमारा कर्तव्य होना चाहिए, अन्यथा वे तुम्हारा वही हमारा भाग्य बन जाएंगे। तो कर्मों की भांति संसार में लोग भी तीन प्रकार के होते हैं। जिस प्रकार कर्म तीन प्रकार के होते हैं, क्रियमाण कर्म और संचित कर्म और प्रारब्ध। उसी प्रकार कर्मों के बीच संसार में लोग भी तीन प्रकार के होते हैं। एक भाग्यवादी हैं जो मानते हैं कि हो वही सोई जो राम रज राखा को करी तरक बड़ा वही शाखा, अर्थात सब पहले से ही पूर्व निर्धारित है और इसीलिए पुरुषार्थ करके भी हम कोई चीज़ को बदल नहीं सकते। और दूसरे में पुरुषार्थवादी जिन्हें लगता है कि भाग्य कुछ नहीं होता है, परमार्थी को परम अर्थ अर्थात परमात्मा को ही सब कुछ मानते हुए लाभ हानि में सम रह करके, लाभ हानि की स्थिति में अपने को सम रह सम समान रहकर जीवन व्यतीत करने की प्रेरणा होती है। और मनुष्यों की तीसरी श्रेणी वाले लोग को उत्तम प्रवृत्ति की का बताया गया है। ऐसे व्यक्ति किसी भी परिस्थिति में आनंदमय अर्थात शांत भाव से जीवन यापन करते थे। यही मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के अंतर है। उन्होंने शांत मन से किसी प्रकार के अपवाद के बिना विषम परिस्थितियों में भी, अनेक प्रकार की चुनौतियों में भी, विषम, जब अयोध्या की स्थिति इतनी विषम हो गई थी, ऐसी परिस्थिति में उन्होंने अनेक बातों को ध्यान में रखते हुए अपने संचित कार्यों को करने का जो प्रेरणा मानव जीवन को दी, वह हमें रामचंद्र के आदर्श से प्राप्त होती। तो वस्तुतः दोस्तों, कर्म अगर हम सार रूप में कहते हैं तो कर्म ही हमारे उत्थान व पतन का कारण बनते हैं। अगर हमारे अच्छे कर्म होगा होंगे तो हमारा निरंतर उत्थान होगा, हम लोक कल्याणकारी कार्य करेंगे, सामाजिक कार्य करेंगे और कर्म ही हमारे जीवन को दशा और दिशा प्रदान करते हैं। अगर हम एक जगह बैठे रहेंगे, घर से बाहर नहीं निकलेंगे, अंदर ही अपने जीवन को हमेशा अनेक प्रकार की सोच विचारों में एक जगह बैठे रहेंगे, तो हमें अपने जीवन को गतिशील बनाना चाहिए। तो कर्मों में गतिशीलता है। जब तक हमने अपने जीवन को गतिशील नहीं बनाएंगे तब तक हमारे कर्म फल हमको प्राप्त नहीं होंगे। अतः हमें सदैव हानि पहुंचाने वाले कर्मों से हमेशा दूरी रखनी चाहिए और जो कर्म हमको गलत दिशा में ले जाते हैं, जिन कार्यों को करने से हमारा दिशा परिवर्तित हो जाती है, हम विचलित हो जाते हैं, अच्छे कर्मों का वर्ण हमको सुनिश्चित करना चाहिए। और साथ ही कर्म करते हुए यह भी ध्यान रखना चाहिए कि कर्म फल की इच्छा कभी नहीं की जाए।
कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन, और फल जो है परमात्मा के हाथ पे है, वह एक दिन मिलना है, उसको कोई हमारा रोक नहीं सकता है। उसमें देर हो सकती है लेकिन अंधेर नहीं हो सकता है। तो दोस्तों सभी लोगों को उन्हीं के अनुरूप फल भी प्राप्त होते हैं। इसी प्रकार मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान रामचंद्र जी जहाँ जहाँ भी वन में आगे गए, उन्होंने किसी प्रकार के मैं कहाँ रहूँगा, मैं कैसे वन में आगे जाऊँगा, कैसे मेरा जीवन बीतेगा, कहाँ मैं रहूँगा, किस प्रकार के लोग मुझे मिलेंगे, लेकिन उनके कर्म भाव में तेज था, बल था। ऐसे ऐसे ऋषि मुनि से उनका सानिध्य बना जो रात दिन उनकी उनके सेवा भाव में जुड़ गई। सहित अनुज मोहि राम गोसाई, मिलहि निज सेवक की नाई। क्या स्वामी श्री राम जी छोटे भाई लक्ष्मण सहित मुझसे अपने तब जो सुतीक्ष्ण जी थे उन्होंने भी कहा कि मेरे हृदय में दृढ़ विश्वास नहीं होता है, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की भक्ति और ज्ञान और वैराग्य मेरे अंतःकरण में नहीं है। इतने भावुक होकर के और मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम के प्रति इतना भक्ति भाव होने पर भी नहीं सत्संग रूप जग जाना, मैं न तो सत्संग और योग जब जानता हूँ और न करता हूँ, नहीं दृढ़ चरण कमल अनुरागा। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी पर मेरा किसी प्रकार का अनुराग भी नहीं है। एक बान करुणा निधान की, हाँ दया के भंडार प्रभु की एक बान है कि जिसे किसी दूसरे का सहारा नहीं होता है वह उसको अवश्य सहारा देते हैं। इसीलिए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी जहाँ जहाँ भी गए, दीनहीनों की जो जो असहाय थे, जो दीनहीन थे, उनको उनकी सहायता करने की प्रेरणा उन, उनके जीवन से हमको हमेशा के लिए रामचरितमानस के माध्यम से प्राप्त होती है। वो ही सुफल आज मम लोचन। तब सुतीक्ष्ण जी कहते हैं भगवान इस इस बाण का स्मरण करते ही मुनि आनंद आनंद मग्न होकर के मन ही मन में कहने लगे कि निर्भर प्रेम देख बदन पंकज भवमोचन, आहा यानी भवबंधन भव बंधन अनेक प्रकार के इस संसार सांसारिक भवबंधन से छुड़ाने वाले प्रभु के मुखार बिंदु को देख करके और देखकर आज मेरे नेत्र सफल हो गए। मैं साकार रूप में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान के दर्शन कर रहा हूँ। और सुतीक्ष्ण जी भी इसी प्रकार जिस प्रकार सरभंग मुनि थे और अत्रि मुनि थे, सभी का जीवन मोक्ष की प्राप्ति कर गए और इसी प्रकार उनको भी मोक्ष की प्राप्ति होगी। तब ऐसे समय में शिव जी कहते हैं निर्भर प्रेम मगन मुनि ज्ञानी, यानी प्रेम भक्ति में मगन, अंतरात्मा से मगन होकर के जिस प्रकार से सुतीक्ष्ण जी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद चाहते हैं, उनकी सानिध्य में रहना चाहते हैं। तब भगवान शिव जी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान के आराध्य हैं। वे भवानी से कहते हैं कि ज्ञानी मुनि प्रेम से परिपूर्ण से निमग्न हो गए हैं, ब्रह्म में लीन हो गए हैं और कहीं न जाए सो दशा भवानी। इस प्रकार की जिस प्रकार की उनकी हृदय की हृदय विदारक जो दशा है उसका उसका वर्णन हम किसी प्रकार नहीं किया जा सकता है। जो सच्चा भक्त होता है, भक्ति की जो सीमा होती है, उस सीमा के अंतर्गत मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी जिस प्रकार का आशीर्वाद उनको प्राप्त किया, उसका उसके बारे में शिव भगवान शिव जी जो है पार्वती जी से विवेचना करते हैं। दिशि अरु विदिशि पंथ नहीं सूझा, को मैं चले कहा नहीं पूछा। कब हूँ को फिरी पाछे फिर जाई, कब हूँ को नृत्य करें गुण गाई। यानी कहने का था कि तब सुतीक्ष्ण जी कहते हैं कि उन्हें दिशा विदिशा, दिशा और उनके कोण आदि कुछ भी पता नहीं है और रास्ता कुछ भी उनको सूझ नहीं रहा। मैं किस रास्ते का चयन करूं। दिशा और दशा मानव जीवन की को आगे ले जाने का मार्ग होता है और ये उनके मस्तिष्क में नहीं समझ में आ रहा है मैं कौन हूँ, कहाँ जा रहा हूँ, और यह भी नहीं जानते हैं कि इसका भी ज्ञान उनको नहीं है। यानी एकदम जैसे उनको किसी प्रकार का इस प्रकार के भाव उनके अंतर्गत आए हैं तो वह ब्रह्म में ऐसे लीन हो गए हैं, वह स्वयं को भूल गए हैं। वे कभी पीछे घूमकर फिर आगे चलने लगते हैं और कभी प्रभु के गुण गा गा कर नाचने लगते हैं। तो जब जब कोई भी साधक जो है परम ब्रह्म में लीन हो जाता है तो वह मन और मन वचन और कर्म से उन वह पुलकायमान हो जाता है। यही दशा सुतीक्ष्ण जी की हो रही थी। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान जी के अपार दर्शन जब उन्होंने प्राप्त की, अविरल अविरल प्रेम भगति मुनि पाई, तब मुनि ने प्रगाढ़ प्रेम भक्ति को प्राप्त करके मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान जी का आशीर्वाद प्राप्त करके प्रभु देखे ओट लुकाई। प्रभु श्री राम जी को वृक्ष की आड़ में छिपकर भक्त की प्रेम उन्नत दशा देख रहे हैं।
जिस प्रकार से भक्ति में जब लीन हो जाता है भक्त भक्त जो है अपने परमात्मा में लीन हो जाता है, उसको जो है उन उसकी उस उसको जो है मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी पूर्ण रूप से देख रहे हैं। अतिशय प्रीति देख रघुबीरा, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी के अंतर के के प्रति जो अपार अपार मुनि की अत्यंत प्रेम का की की दशा को देखकर, ऐसी स्थिति को देखकर भव भय आवागमन के भय जो है को हरने वाले शिरोमणि रघुनाथ जी मुनि के हृदय में प्रकट हो गए। यानी अंतर्मन में परमात्मा का वास हो गया है, उनको सिद्धि की प्राप्ति हो गई है, परमात्मा के दर्शन हो गए हैं और दिव्य ज्योति उनकी जल गई है। मुनि राम बहुभांति जगावा, तब श्री राम जी ने मुनि को बहुत प्रकार से जगाया। वह बिल्कुल निमग्न हैं, भक्ति में लीन हो गए हैं। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने उनके भक्ति भावों को सुन करके, क्योंकि मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी अंतर्यामी थे, जाग न ध्यान जनि सुख आवा, तब मुनि नहीं जागे। इस प्रकार से ब्रह्म में लीन हो गए कि जग मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी उनको खुद ही जगाते हैं, लेकिन वह ब्रह्म में जब साधक जो है दोस्तों पूर्ण रूप से निमग्न हो जाता है, तब ऐसे भावों का वर्णन तुलसीदास ने कहा है, क्योंकि भूप रूप तब राम दुरावा, और क्योंकि उन्हें प्रभु की ध्यान का सुख प्राप्त हो रहा है, यानी परमात्मा का की असीम कृपा उन पर बरस चुकी है। जब ऐसी दशा आती है तो भक्त जो है स्वयं को ही भूल जाता है। हृदय चतुर्भुज रूप दिखावा, और तब श्री राम जी ने अपनी राजरूप को छिपा लिया, अपनी दशा को परिवर्तित कर दिया और उसके हृदय में अपना चतुर्भुज रूप प्रकट किया। तब उसके अंत उसके सुतीक्ष्ण जी के हृदय में जो है चतुर्भुज का रूप जो है उन्होंने प्रकट किया, अपना रूप बदल दिया। परमात्मा का आशीर्वाद उनको प्राप्त हो गया। मुनि अकुलाय उठा तब कैसी, तब अपने इष्ट स्वरूप अंतर्ध्यान होते ही तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी अंतर्ध्यान हो गए। तब तक मुनि जो है पूर्ण निष्ठा के साथ परमात्मा का दर्शन कर रहे थे, सिद्धि की प्राप्ति उनको हो गई थी। मुनि अकुलाय उठा तब कैसी विकलहीन मुनि फणिवर जैसी, और मुनि जैसी व्याकुल हो उठे।
और जैसे श्रेष्ठ मणिधर सर्प मणि के बिना व्याकुल हो जाता है। अगर कोई सांप होता है, अगर उसका मणि उसके ऊपर नहीं होती है तो वह जो है बहुत ही परेशान हो जाता है, विचलित हो जाता है। इसी प्रकार जब परमात्मा ने उनको उनको वह उनकी वह अपने चेतना में आए तो वह बहुत ही व्याकुल हो गई। आगे देखी राम तन श्यामा, और मुनि ने अपने सामने सीता जी और लक्ष्मण जी सहित श्याम सुंदर विग्रह सुखधारा श्री राम जी को देखा। धारा सुखधारा के जो समूह थे, जो दिव्य स्वरूप थे, ऐसी आभा को देखा। पर लकुट इव चरण लागी, तब प्रेम में मग्न हुए। वे बड़भागी मुनि लाठी की तरह गिरकर श्री राम जी के चरणों में जा गिरे। प्रेम मगन मुनि बर बड़ भागी। ऐसे मुनियों मुनि को अपार हर्ष का अनुभव हुआ और उनके चरण में उन्होंने सिर नवाया और भुज विशाल गही लिए उठाई। श्री राम जी की अपनी विशाल भुजाओं को पकड़कर जिस प्रकार उन्होंने केवट को अपने सामने में रखा, हनुमान जी को रखा और विभीषण जी को अपने अंतःकरण से लगाया, भरत जी को लगाया। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने चाहे कोई छोटा हो बड़ा हो, उनकी उनके उनके उनकी नज़रों में पूरा संसार एक समान है और उनकी में किसी मानव से मानव के बीच में किसी प्रकार का कोई भी आ, कोई भी बदलाव नहीं है। सम दृष्टि से सबको देखते हैं और बड़े प्रेम से हृदय से लगाकर उनको रखा। इस प्रकार सुतीक्ष्ण जी जो है मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का दर्शन पा करके धन्य हो गए। मुनि मिलत अस सोई कृपाला। कृपालु श्री राम जी ने मुनि से मिलते हुए ऐसे सुशोभित हो रहे हैं। तो दोस्तों, जब मुनि अपने अंतःकरण में न जप है, न योग है, न तप है, न मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की के के भक्ति में जो अनुराग भी नहीं है, प्रगाढ़ प्रेम भक्ति उनके अंतःकरण में विराजमान हो गई है, तब कृपाल श्री राम जी ने मुनि को मिलते हुए ऐसे सुशोभित हो रहे हैं। कनक कनक तरुहि जन भेट तमाला, कि मानो सोने के वृक्ष में तमाल के वृक्ष गले लगकर मिल रहे हो। एक तरफ मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी सोने की छवि हैं और दूसरी तरफ तमाल का वृक्ष जो है वह आपस में जब मिल जाते हैं, आत्मा जब परमात्मा में विलीन हो जाती है तो भक्ति का संचार होता है, भक्ति उत्पन्न होती है और उसी में प्रेम के भाव पैदा होते हैं। वही प्रेम मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी और सुतीक्ष्ण जी के अंतर्करण में आ गई हैं। राम बदन विलोक मुनि ठाड़ा। तब निस्तब्ध होकर के किसी प्रकार के भावों को भावों को न कहते हुए शांत मन से खड़े हुए और टकटकी लगाकर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी को देख रहे हैं। और और मानहु चित्र मांझ लिखी काढ़ा, और श्री राम जी मुख देख उनके उनका मुख सुतीक्ष्ण जी देख देखते देखते रह गए एक टकी लगा करके, मानो चित्र में लिखकर बनाए गए हों, ऐसा उनको लग रहा है कि चित्र का चित्र का मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का चित्र उनके सामने आ रहा है और वह उसी चित्र को दिव्य आभा को देख रहे हैं। अपार हर्ष का अनुभव हुआ, भक्ति का संचार हुआ। प्रेम भक्ति भक्ति और प्रेम जब मिल जाता है दोस्तों, तब आत्मा और परमात्मा का मिलन हो जाता है और हमारा जीवन इस संसार के भवबंधनों से मुक्त हो जाता है। यही दशा सुतीक्ष्ण जी जिस प्रकार से मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का इंतजार कर रहे थे, उन पर मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद बरस गया। दोस्तों, तब मुनि हृदय धीर धरी। जो मुनि इस प्रकार से अपने अपने मन से परमात्मा का ध्यान कर रहे थे, तब मुनि ने हृदय से धीरज धरकर गही पद बार ही बार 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 मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान के चरणों को स्पर्श किया और निज आश्रम प्रभु आन करी। फिर प्रभु से प्रभु को अपने आश्रम में लाकर अनेक प्रकार से उनकी पूजा की। जो भक्ति नहीं जानते थे, ज्ञान नहीं जानते थे, जप नहीं जानते, तप नहीं जानते, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का क्या अनुराग है, किस प्रकार से उनकी भक्ति की जाती है, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद उनको कैसे प्राप्त हुआ। तब जब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी उनको अपने हृदय से लगाया, तब मुनि हृदय धीर धरी। तब मुनि के हृदय में अपार धैर्य की बेला उत्पन्न हुई और गही पद बड़ा रही बात। तब उनके चरणों को स्पर्श किया। अंतरात्मा से मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की चरण जिसको प्राप्त हो जाते हैं, फिर निज आश्रम प्रभुवान करी। तब सुतीक्ष्ण जी ने अपने आश्रम में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी को ले जा करके अनेक प्रकार की उनकी पूजा की, भक्ति भाव की। तब मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आशीर्वाद उनको प्राप्त हुआ। तब वह सौभाग्य हो गई, धन्य हो गई। दोस्तों, कभी कभी हमारे अंतःकरण में होता है कि भगवान जो है भाव के भूखे होते हैं, न उनको कोई चीज़ चढ़ाने के लिए चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए। अगर हम अंतर मन से, सच्चे मन से, बिना किसी किसी पूजा पाठ के अपने अंतर मन में अगर परमात्मा का ध्यान लगाते हैं और हमें परमात्मा का आशीर्वाद निश्चित ही प्राप्त होता है। जिस प्रकार सुतीक्ष्ण जी ने न ज्ञान था, न जप था, न किसी प्रकार का अनुराग था, किसी भी भाव के भूखे थे, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी की इंतजार कर रहे थे, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का ध्यान करते थे। इसी प्रकार दोस्तों हमें अपने कर्मों में, अपने कर्म फलों में अगर हमको अपने अपने ऊपर विश्वास होता है तो परमात्मा का आशीर्वाद अवश्य हमें प्राप्त होता है। इस प्रकार के भाव मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी ने चौदह साल के वनवास के दौरान जिस प्रकार की विषम परिस्थितियों और अनेक प्रकार के अनेक प्रकार की चुनौतियों का सामना कर करने के बावजूद भी अपने को कभी भी विचलित होने से होने नहीं दिया। और यही भाव दोस्तों, यही प्रेरणा रामचरितमानस से हमको प्राप्त होती है। अनेक प्रकार की ऋषि मुनियों का के सानिध्य में जाकर के उनके स्वरूप को देख करके और लोक कल्याण के लिए मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी इस, इस सृष्टि में जन्म लेकर के रामचरितमानस जैसे आ, के ग्रंथ का तुलसीदास जी ने जो वर्णन किया है वह हमारी मानव जाति को आध्यात्म से जोड़ने और इस भारत भूमि को हमेशा भारत भा, भारत भूमि की पवित्रता के प्रतीक है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम जी का आदर्श हमारे भारत भूमि की मर्यादा दिशा और दशा के प्रतीक हैं और वह आदर्श के प्रतीक हैं। और उनकी मर्यादा से हमारा जीवन, मानव जीवन आज भी रामचरितमानस के माध्यम से अनेक प्रकार से कलिकाल में भी दोस्तों, जब कलिकाल में भी भगवान रामचंद्र जी का जो आशीर्वाद प्राप्त करता है, भगवान का ध्यान मन वचन और कर्म से करता है, वह हमेशा के लिए धन्य हो जाता है। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ दोस्तों, इसी प्रकार हमें अपने मन वचन और कर्म से परमात्मा का ध्यान लगा करके अपने भावों को, अपने विचारों को अपने परमात्मा में लीन होना चाहिए। कर्म भावों को जिस प्रकार परमात्मा ने कर्म भावों को उत्तम प्रकृति का क्या व्यक्ति इस संसार में तीन प्रकार के व्यक्ति बताई, तीन प्रकार के कर्म बताई। उत्तम प्रकृति के व्यक्ति व्यक्ति का के आदर्शों का स्वरूप बन के अपने को, अपने समाज को, अपने देश को आगे बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। यही भाव हमें राम राज बैठे त्रिलोका हर्षित भई गई सब शोका से प्राप्त होते हैं। दोस्तों सब खुश रहें, प्रसन्न रहें। इसी प्रकार जो है रामचरितमानस का श्रवण करते रहें। सबके मंगल भविष्य की कामना के साथ सबको नमस्कार।